हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे क्लास फाइव के इंग्लिश बुक मैरीगोल्ड का tenth chapter who will be NINGTHOU का हिंदी एक्सप्लेनेशन। तो चलिए देर ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। बहुत समय पहले मणिपुर के कांगलेपाक प्रदेश में एक राजा और रानी, जिन्हें मणिपुरी में निंगथौ और लेमा कहा जाता था, वे लोग रहते थे। लोग उन्हें बहुत ही प्यार करते थे। राजा और रानी हमेशा अपनी प्रजा के बारे में सोचते रहते थे। वे कहते थे कि हमारे जो प्रजा है उन्हें हमेशा खुश होना चाहिए। केवल उनकी प्रजा ही नहीं बल्कि वहाँ रहने वाले जितने जितने भी पशु पक्षी और जानवर थे वे सभी उन राजा और रानी से बहुत ही प्यार करते थे। राजा और रानी हमेशा कहा करते थे कि कांगलेपाक में रहने वाले सभी शांति से रहें, सभी लोग एक दूसरे से मिलजुल कर रहें। केवल लोग ही नहीं बल्कि पशु पक्षी, जानवर और वृक्ष भी एक दूसरे के साथ खुश रहें तथा मिलजुल कर रहें। राजा और रानी अपनी प्रजा को हमेशा कहा करते थे कि सभी लोगों को मिलजुल कर रहना चाहिए, चाहे वो पशु पक्षी हो, पेड़ हो, कोई जानवर हो या कोई भी मानव हो, सभी को आपस में मिलकर रहना चाहिए। लोगों के जो राजा और रानी थे उनके तीन बेटे थे, जिनका नाम था संजोवा, संयेमा और संतोम्बा। कुछ समय के बाद यानी कि लगभग 12 वर्ष के बाद उनके घर एक बेटी का जन्म होता है जिसका नाम रखा गया संतोम्बी। वो बड़ा ही खूबसूरत और बहुत ही प्यारी बच्ची थी। वो अंदर से कोमल और सुंदर थी। सभी लोग जो थे उनसे बड़ा ही प्यार करते थे। धीरे-धीरे समय बीतने लगता है और बच्चे भी जो हैं वो बड़े होने लगते हैं। एक दिन राजा और रानी जो थे इन दोनों ने आगे फैसला लिया कि आगे जो राजा है यानी कि हमारे बाद जो यहाँ राजगद्दी संभालेगा वो कौन होगा। इसके लिए उन लोगों ने सभी मंत्रियों को बुलाया और कहा कि अब हमें भावी राजा के बारे में निर्णय करने का समय आ गया है। ये सब सुनकर जो मंत्री है वो चौंक जाते हैं। वो कहते हैं कि राजा साहब, आपका जो बड़ा बेटा है वही तो राजा बनेगा। यह सुनकर राज, जो राजा है वो जवाब देता है कि नहीं, अब समय जो है बदल गया है। सबसे जो मेरा बड़ा बेटा है वो हमेशा राजा बनता आया है, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। राजा वही बनेगा जो राजा बनने के योग्य हो। रानी ने कहा कि भावी राजा को चुनने के लिए हम एक प्रतियोगिता आयोजित करेंगे और इस प्रकार से जो प्रतियोगिता में जीतेगा उसे ही हम लोग राजा बनाएंगे।
इस तरह से एक दिन तय होता है और सभी लोग घुड़सवारी की प्रतियोगिता का प्रतीक्षा करने लगते हैं, क्योंकि रानी ने कहा था कि घुड़सवारी के प्रतियोगिता में जो प्रथम आएगा वही राजा बनेगा। उसने कहा था कि जो कोई भी बट वृक्ष के पास सबसे पहले पहुंचेगा उसे ही यहाँ का राजा घोषित किया जाएगा। लेकिन तब तक एक अनहोनी घटना घट जाती है। जैसे ही प्रतियोगिता शुरू होती है, राजा के जो तीनों बेटे होते हैं, संजोवा, सनियेमा और संतोम्बा, तीनों ने एक साथ दौड़ समाप्त कर ली। अब प्रश्न ये उठता है कि चूंकि तीनों एक साथ और एक ही बार तीनों ने दौड़ समाप्त की है, तो अब आगे जो है राजा कौन बनेगा? क्योंकि सभी लोग जो थे, तीनों जो थे ये कुशल घुड़सवार थे और सभी एक ही समय पर समाप्ति रेखा पर पहुंच गए थे। लोगों के बीच बहुत ही उत्तेजना हो रही थी। सभी लोग चिल्लाते रहते हैं कि देखो अब क्या होता है। सभी लोग खुद से इस बात की जिक्र कर रहे थे कि ये तीनों जो हैं ये बहुत ही कुशल घुड़सवार हैं, लेकिन फिर भी सभी के मन में ये प्रश्न उभर कर आ रहा था कि कौन भावी राजा होगा। राजा और रानी अपने पुत्रों की ओर मुड़ते हैं। राजा ने कहा, संजोवा, सनियेमा और सोंतोबा, आप सभी ने यह साबित कर दिया कि आप सब जो हैं ये बहुत ही अच्छे घुड़सवार हैं। आप में से प्रत्येक एक दूसरे से अगर कुछ अलग करके दिखाएगा तभी हम आगे निर्णय ले सकते हैं कि कौन आगे राजा बने। सभी लोग अब ये सुनकर आश्चर्यचकित हो जाते हैं कि अब ये सभी क्या कर, क्या करेंगे राजा बनने के लिए। अचानक संजोवा घोड़े पर सवार हो जाता है और अपना भाला अपने सामने सीधा पकड़ लेता है। वो लोगों के तरफ आसपास देखता है। सभी लोगों के बीच चुप्पी छाई हुई थी। सभी लोग बहुत ही शांत रहते हैं। संजावा सबसे बड़ा लड़का था, ठीक है। वो अब खुद में सोचता है कि उसे क्या करना चाहिए ताकि वो सबसे थोड़ा सा अलग हो। संजोवा ने तब कुछ दूरी पर शान से खड़े एक विशाल बट वृक्ष को देखा। उसने पेड़ को अपने भाले से भेद दिया और उसमें से अपने घोड़े को सीधा कुदा दिया। तभी जितने भी लोग इस प्रतियोगिता को देखने आए थे वो सभी चिल्ला उठते हैं कि शाबाश शाबाश, तुमने बहुत ही अच्छा किया। उसके बाद सभी लोग फिर से शांत हो जाते हैं। अब जो दूसरा बेटा था सनियेमा, उसकी बारी थी। वो अब क्या करेगा? सनियेम, जो सनियेमा था उसने भी घोड़े पर सवार होकर बट वृक्ष को देखा। कुछ समय तक वो गौर से उस, उस जो बट वृक्ष था उसको देखता रहा। फिर उसने भी वृक्ष की ओर घोड़े को तेज गति से दौड़ाया। लोग अब भी पूरी तरह से शांत होकर देख रहे थे।
सभी लोग की जो साँसें थी वो थमी हुई थी। जब वो वास्तव में उसके नज़दीक था, उस बट वृक्ष के नज़दीक था, उसने अपने घोड़े को उछलने के लिए उत्साहित किया। घोड़ा तब तक ऊपर की ओर उठता गया जब तक घोड़ा और घुड़सवार स्पष्ट रूप से उस विशाल वृक्ष पर छलांग मारकर बहुत ही तेजी गति से उधर उतर जाता है। लोगों ने राहत की सांस ली और फिर वो सभी एक साथ चिल्ला उठते हैं कि बहुत खूब, तुमने भी बहुत ही अच्छा किया। और अब बारी थी सबसे छोटे बेटे संतोम्बा की। वो भी अपने घोड़े पर सवार होकर बट वृक्ष की तरफ आगे भागता है और इससे पहले कि लोग जाने कि क्या हो रहा है, ये क्या करेगा, तब तक वो उस वृक्ष के पास पहुंचता है और उस पूरे पेड़ को ही उखाड़ लेता है। उखाड़कर वो अपने घोड़े पर सवार होकर उस वृक्ष को लेकर अपने माता-पिता यानी कि जो राजा और रानी थे उनके पास लेकर आता है और उनके चरणों के पास रख देता है। फिर जो सभी लोग जो वहाँ पे उस तमाशे को देख रहे थे वो सभी फिर से चिल्लाने लगते हैं कि शाबाश शाबाश, बहुत ही अच्छा तुमने किया। ठीक है, अब सभी लोग फिर से यह सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि तीनों ने अपनी अपनी प्रतिभा से बहुत ही बेहतर किया, लेकिन अब राजा और रानी किसे अगला भावी राजा बनाने वाले हैं। वे सभी लोग सोच रहे थे कि राजा रानी इतने देर तक अब क्या सोच रहे हैं कि आगे वे लोग अब घोषणा क्यों नहीं कर रहे हैं। राजा और रानी सनातोम्बी, जो उनकी पांच वर्षीय पुत्री थी, उसी को निहार रहे थे। वो उदास और बिल्कुल ही अकेला दिख रही थी। उसने बट वृक्ष को देखा जो राज सिंहासन के पास बिल्कुल मरा हुआ था और जो पक्षी उस बट वृक्ष में रहते थे वो दुख में अपना पंख फड़फड़ा रहे थे। वे वृक्ष में अपनी घोंसला ढूंढ रहे थे। सनातोम्बी बट वृक्ष के पास जाती है और वो धीरे से बोलती है, बट वृक्ष अब मर गया है, इसे भाला से चोट लगी और ये अब मर गया है। लोग ध्यान में लीन थे। राजा तभी यह सब देखकर उठ खड़ा होता है। वो उठता है और अपनी छोटी बेटी की तरफ निहारना शुरू कर देता है। निहारने के बाद कुछ समय के बाद राजा कुछ सोचता है और सोचने के बाद वो कहता है कि यदि कोई शासक बनने के योग्य है तो वो सनातोम्बी है, क्योंकि ये इतनी छोटी उम्र में इस बट वृक्ष की आत्मा को वो महसूस कर रही है, वो इस पेड़ के दर्द को महसूस कर रही है। वे लोगों, जानवरों, पक्षियों, वृक्षों के दर्द को महसूस कर सकती है, लेकिन मेरे जो ये लड़के हैं, तीनों लड़के, ये इस दर्द को महसूस नहीं कर पाए। उन्होंने इस पेड़ को भाले से भेदा, इसके साथ साथ इसके ऊपर छलांग लगाया तथा जो तीसरा था इसने इस पेड़ को ही उखाड़कर मेरे चरणों में रख दिया। लेकिन इस पर रहने वाले जानवर के बारे में तथा इस बट वृक्ष के बारे में उसने नहीं सोचा। ये सोचने के लिए सिर्फ सनातोम्बी है जो बाकी जो भी पशु पक्षी है, जानवर है, उसके दर्द को वो समझ रही है। तब राजा घोषणा करते हैं कि मैं सनातोम्बी को कांगलेपॉक की भावी रानी घोषित करता हूँ। यह सुनकर सभी लोग में चुप्पी छा जाती है। सभी उस छोटी सी लड़की को अपनी भावी रानी के रूप में देखने लगते हैं। वो केवल पाँच वर्ष की थी और छोटे से बट वृक्ष की भांति वहाँ पे खड़ी थी, जिसके चारों ओर पक्षी मंडरा रहे थे। वे उसके कंधों और सिर पर धीरे-धीरे सभी पक्षी बैठने शुरू कर देते हैं। उसने दोनों हाथ अपना खोल रखा था ताकि जितने भी पशु पक्षी थे वो फड़फड़ाकर उसके हाथों पर बैठ रहे थे। कुछ समय के बाद उसने दाना छिड़क दिया ताकि जो भी पशु पक्षी है वहाँ पे आके दाना चुगे। कुछ समय के बाद राजा कहते हैं कि रानी वो है या राजा वो है जो अपने राज्य में किसी को भी कष्ट नहीं पहुंचाए, सभी को वो बराबर दृष्टि से देखे तथा सभी को, सभी के लिए उसके दिल में प्रेम हो। तो दोस्तों, यह था इस चैप्टर का हिंदी एक्सप्लेनेशन। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक हमारे चैनल पर बने रहिए और हमारे वीडियो को देखते रहिए। दोस्तों, अंत तक हमारे चैनल पर बने रहने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।